कल था saff का सेमीफाइनल्स मैच एंड इंडिया का फिर से भयंकर लड़ाई हो गया। जी हाँ गाइस, मैंने आप लोगों को बताया था कि इंडिया का पाकिस्तान के साथ फिर नेपाल के साथ फाइट हुआ था फुटबॉल मैच में एंड now hat trick हो गया इंडिया के लड़ाई का विद कुवैत। कल इंडिया और कुवैत फेस कर रही थी सेमीफाइनल्स में एक दूसरे को, जिसमें एक गोल इंडिया का हाफ़ टाइम से पहले ही हो गया था by sunilchhetri and then Kuwait का भी एक गोल हुआ लास्ट के दो मिनट्स में, जो कि कुवैत के प्लेयर ने नहीं किया। दरअसल इंडिया के प्लेयर अनवर अली बचाने के चक्कर में अपने ही गोल कर बैठे। बट भाई हँसी इस बात पे आई कि ये दो प्लेयर सेलिब्रेट ऐसे कर रहे थे जैसे इन्होंने करा हो गोल। वेल हम लोग आते हैं लड़ाई के मुद्दे पे। कुवैत के प्लेयर अलकलाफ धक्का दे दिए थे महेश को एंड उनके हाथ से बॉल गिरकर रोल होकर टेक्निकल एरिया के सामने चली गई थी। एंड स्टिमेक जो इंडिया के कोच है, उन्होंने बॉल उठाकर फाउल की अपील की। वहाँ कुवैत के प्लेयर बहुत अग्रेसिवली उनसे बॉल वापस मांगने लगे, जिसके बाद वहाँ पर क्राउड गैदर होने लगी और इस बार स्टिमैक को रेड कार्ड दिया गया था। आपको याद होगा लास्ट मैच में भी मैंने बताया था कि उनको रेड कार्ड मिला था, लेकिन इस जगह पे सरप्राइजिंग तो ये था कि रेफरी ने उसे कैसे फ्री किक नहीं दिया। एंड ठीक मैच के अस्सी मिनट पे फिर से स्टिमैक को रेड कार्ड दिया गया था, उसके बाद वो टेक्निकल एरिया के सामने नहीं आ सकते थे इस मैच के लिए। एंड लास्टली मैच के एटी मिनट में अलकलाफ ने सहल को धक्का मारा था, जिसके बाद रहीम अली दौड़ते हुए आए एंड अलकलाफ को गिरा दिए। एंड then दोनों प्लेयर्स अलकलाफ एंड रहीम को रेड कार्ड दिया गया था। भाई साहब कल के मैच में पंगे ही पंगे हुए थे। क्या आपने ये मैच पूरा देखा था? मुझे कमेंट्स में जरूर बताना।